घर में हुई चोरी लेकिन थाने में नहीं कोई सुनवाई, स्पी से लगाई गुहार उत्तर प्रदेश के जनपत बांदा में एक महिला के घर पर हुई चोरी जिसके अंतरगत महिला ने अपने ही पडोसी पर लगाया चोरी का आरोप पूरा मामला जनपत, बांदा के तैदवारी क्षेत्र अंतरगत रामनगर का है जहां की रहने वाली एक विद्वा महिला सूरज देवी ने अपने घर में हुई चोरी को लेकर संबंदित तैदवारी थाना में रिपोर्ट दर्च करानी चाही लेकिन वहापर उसकी प्रार्थना पत्र दिया जिसके अंतरगत महिला ने बताया की मेरा नाम सूरज देवी है और मैं रामनगर थाना तैदवारी जनपत बांदा की निवासिनी हूँ मेरे घर में रात को बारा बजे मेरा ही पडोसी रामनरेश कुमहार दीवाल फांद कर आया और घर में रखे बर्तन लोटा, चांदी की तोड़िये और गैस सिलेंड सहित 10,000 रुपे आदी लेकर जाने लगा तभी मैं पेशाप करने के लिए उठी और मैंने उसको जाते हुए देखा तो उसने मुझे बंदू जैसी चीज दिखा कर दरा दिया जिससे मैं कुछ बोल नहीं सकी प्रार्थना पत्र के माध्यम से महिला ने उक्त जानकारी पुलिस अधीक शक महुदे बांदा को बताया और कानूनी तोर पर कार्यवाही करने की मान की है रिपोर्ट नवल तिवारी अवीपी भारत न्यूस चैनल प्राइम बयूरो बांदा यह लिए यह लिए फट्र प्रवरी को इस बात कि अकशिज प्रवरिक अगया तो इसे बात की थाने में कंप्लेल राहा भाघा दिया तका बहता दिया कोई समाइन हो यह भी तक कट्छ नहीं पागए अभी तक अच्छा तो आज कप्तान साब के आए थी मिले कप्तान साथ से कोई मिला था अप्लीकेशन दे दिया था और अब किया हुआ परन क्या कहा कि और में आरा है ये चीठीक होगे हमारे लग चुरी हो घंग घंद्ग टांध को दिखा तका था को कप्तान साहब के पास आंड़ से विफ द ng持त आ पीजिघेए की रात हीमें के जूकर से लिगए का नियम झी आए